तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग आप लोग के टेंथ क्लास के Ahindi का चैप्टर नंबर नाइन पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है अशोक का शस्त्र त्याग। पहले इसका मतलब समझिए कि इस टाइटल का मतलब क्या है आखिर। अशोक जो कि एक महान राजा थे, महान राजा सम्राट अशोक, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी भी लड़ाई में हार नहीं मानी थी। अशोक जो है वो अपनी ज़िंदगी में जितनी भी युद्ध, जितनी भी लड़ाई लड़े थे ना, उसमें कभी हारे नहीं थे। और ये अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी के सामने जो है वो सिर नहीं झुकाए थे। ठीक है, तो उन्हीं अशोक जो है, अशोक का शस्त्र त्याग, शस्त्र का मतलब होता है हथियार। तो आखिर ऐसा क्या हुआ जिसके वजह से अशोक जो है अपने शस्त्र यानी अपने हथियार को त्याग दिए हमेशा हमेशा के लिए, और हमेशा हमेशा के लिए लड़ाई झगड़ा छोड़ दिए। ऐसा क्यों हुआ? आखिर अशोक के साथ क्या हुआ था जिसके वजह से अशोक जो है अपने शस्त्र को त्याग दिए, हथियार को त्याग दिए, छोड़ दिए हमेशा हमेशा के लिए, लड़ाई झगड़ा छोड़ दिए। ऐसा क्या हुआ था, यही आप लोगों को इस चैप्टर में जानना है। ठीक है, अशोक का शस्त्र त्याग, आखिर क्यों जो है अशोक अपना शस्त्र को त्याग दिए, ये पूरी कहानी आप लोग जानेंगे। ठीक है, तो इस चैप्टर के लेखक जान लीजिए, लेखक का नाम है washindharshrivastav। ठीक है, अब चलिए मैं आप लोग को एकदम शुरू से कहानी बताती हूँ। देखिए, ये जो अशोक थे, सम्राट अशोक, वो अपने गुरुजी, इनके गुरुजी कौन थे? चाणक्य, टीचर। तो अपने गुरुजी के कहने पर ये भारत को अखंड भारत बनाना चाहते थे। उस वक्त जो है भारत छोटे-छोटे खंडों में टूटा हुआ था, यानी कि छोटे-छोटे राज्यों, छोटे-छोटे इलाकों में टूटा हुआ करता था, जहाँ पर अलग-अलग राजा भी हुआ करते थे, मतलब अलग-अलग राज्य के अलग-अलग राजा थे। ठीक है, तो उस वक्त भारत छोटे-छोटे खंडों में टूट गया था। तो अशोक जो है वो भारत को अखंड भारत बनाना चाहते थे, यानी कि जितने भी भारत अलग-अलग राज्यों में छोटे-छोटे इलाकों में टूटा हुआ था उसको एक साथ मिलाना चाहते थे, एक अखंड भारत देखना चाहते थे और उसको बनाना चाहते थे। ठीक है, तो एक दिन जो है अशोक क्या कर दिए, ऐलान कर दिए। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अशोक जो है वो मगध राज्य के महाराजा थे, सम्राट अशोक थे। अशोक जो थे वो कहाँ के राजा थे? तो मगध के। ठीक है, तो एक दिन अशोक जो है वो ऐलान कर दिए, मतलब घोषणा कर दिए कि जितने भी इस भारत में जितने भी राजा हैं वो मेरे अधीन आ जाए, यानी कि मेरे अंडर में आ जाए, मेरे पक्ष में आकर वो काम करे, मेरे अंडर में आकर वो काम करे, और जो भी राजा मेरे अधीन नहीं आता है उससे मुझे लड़ाई करनी होगी, मुझे युद्ध करना होगा। ठीक है, तो सम्राट जो अशोक था वो बहुत बड़ा राजा था, ज़िंदगी में कभी हार नहीं माना था। तो लगभग भारत के जितने भी राजा थे, जो छोटे-छोटे इलाकों के राजा बने थे, राज्य के राजा बने थे, ठीक है, वो क्या कर दिए, अशोक के अधीन आ गए, मतलब अधोक के, अशोक के पक्ष में आ गए, उनके अंडर में आकर काम करने लगे। लेकिन एक राज्य था कलिंग, ठीक है, वहाँ के जो राजा थे वो नहीं चाहते थे कि वो अशोक के अधीन आए, यानी कि अशोक के अंडर में आकर काम करे। ये जो कलिंग के राजा थे वो चाहते थे ये जो कलिंग है वो एक देश बने और इसमें जितने भी लोग हैं वो स्वतंत्र हो। ठीक है, हमारा जो एक कलिंग है वो अलग देश बन जाए, ये किसी के दबाव में ना आए, किसी के अंडर में काम ना करे।
ठीक है, तो अब हुआ क्या, अशोक बोले थे कि जो भी मेरे अधीन नहीं आएगा, मेरे अंडर में नहीं आएगा, तो उससे मुझे युद्ध करना होगा। तो अब कलिंग और मगध के बीच युद्ध होना शुरू हो गया, लड़ाई स्टार्ट हो गई। यहाँ पर मगध जो है वो भी मजबूत पार्टी था, मतलब सम्राट अशोक का ये सैनिक थे तो ये तो खुद मतलब मजबूत थे, ठीक है। और उसके बाद से कलिंग भी कुछ कम नहीं था, ठीक है, कलिंग भी के राजा भी थे, वो भी बहुत ज़्यादा मजबूत थे, वो भी महान थे। तो दोनों के बीच लगभग चार सालों तक युद्ध होता रहा, ठीक है। और चार सालों के बाद सम्राट अशोक जो है वो अपने कैंप में, जहाँ पर जिस युद्ध का मैदान जहाँ पर होता है ना, जहाँ पर युद्ध यानी कि लड़ाई होता है, वहाँ पर एक कैंप रहता है, मिलिट्री कैंप, कि अगर कोई भी सैनिक को चोट लग जाता है, घायल हो जाता है वो सैनिक, तो उसी कैंप पे कैंप पे लाकर उसको इलाज किया जाता है। तो यही वही युद्ध के मैदान में जो है ना, मगध के जो राजा थे यानी कि सम्राट अशोक, वो अपने कैंप में टहल रहे थे, मिलिट्री कैंप में, और ये सोच रहे थे कि चार साल हो गए, चार साल हो गए, लेकिन फिर भी हम लोग असफल हैं, कलिंग को मतलब हम लोग जीत नहीं पाए। तभी जो है उनका एक संवाददाता, संवाददाता मतलब समझते हैं ना, जो सूचना देता है, जैसे कि आप लोग न्यूज़ चैनल में देखे होंगे, जो न्यूज़ रिपोर्टर होते हैं वो बोलते हैं कि मतलब ये मतलब इस जगह से संवाददाता, दिल्ली से, दिल्ली से संवाददाता ये कुमार, ठीक है। संवाददाता का मतलब होता है सूचना देने वाला। तो सम्राट अशोक के पास एक संवाददाता आया सूचना लेकर और बोला कि महाराज की जय हो। किसको? अशोक को, सम्राट अशोक को बोला कि महाराज की जय हो, महाराज जो कलिंग के राजा हैं वो युद्ध यानी कि लड़ाई में मारे गए। ये सुनकर सम्राट अशोक बहुत ज़्यादा खुश हुए। वो बोले कि क्या सच में कलिंग के राजा जो है वो युद्ध में मारे गए? इसका मतलब जो है अब हम लोग सफल हो गए, अब जो है कलिंग हमारा होगा, कलिंग पर जो है हमारा राज होगा, अब हम लोग कलिंग को जीत लिए। ये बहुत ज़्यादा खुश थे सम्राट अशोक। लेकिन वो जो संवाददाता था, जो सूचना लेकर आया था, वो चुप खड़ा था। तो सम्राट अशोक पूछे कि आखिर तुम चुप क्यों हो, ये तो खुशी की बात है ना। तो वो जो संवाददाता है वो बोला कि हाँ, ये तो खुशी की बात है कि जो कलिंग के राजा है वो लड़ाई में मारे गए, लेकिन फिर भी जो कलिंग का दुर्ग है यानी कि कलिंग का महल का जो फाटक है, फाटक यानी कि दरवाज़ा, डोर को कहते हैं, तो कलिंग के महल का जो फाटक है, दरवाज़ा, वो आज भी बंद है। तो ये सुनकर सम्राट अशोक बोले कि क्या आज भी बंद है? तो खुल जाएंगे, कल जाकर बोल दो सेनापति से कि मैं जो हूँ सैनिकों का संचालन करूँगा और कल जाकर हम लोग उस आ, कलिंग का जो महल है उस पर हम लोग अपना झंडा फहराएंगे और उसको जो है कलिंग हमारा हो जाएगा, उस पर अब हम लोगों का राज होगा। जाकर बोल दो सेनापति को कि कल जो मैं कल मैं सैनिकों का खुद संचालन करूँगा और जाकर किसी भी हाल में उस कलिंग के महल का फाटक खोलेंगे हम लोग और उस पर अपना परचम लहराएंगे यानी कि झंडा लहराएंगे। अगले दिन सम्राट अशोक जो है अपने सैनिकों को लेकर कलिंग के महल पहुँचे, जहाँ पर फाटक बंद था। फाटक के सामने खड़े हो गए और अपने सैनिकों से बोले कि मेरे वीर सैनिकों, आज चार सालों से ये युद्ध हो रहा था कलिंग और मगध के बीच, और कलिंग के जो राजा है वो युद्ध में मारे गए और जितने भी कलिंग के सैनिक हैं वो भी हमारे गिरफ्त में हैं। ठीक है, तो आज जो है हम लोगों को किसी भी हाल में ये प्रण करो कि ये जो कलिंग का फाटक है इसको खोलकर इस कलिंग के महल पर अपना झंडा लहराएंगे। या तो इस महल पर झंडा लहरेगा, नहीं तो हम मृत्यु को गले लगा लेंगे, यानी कि मर जाएंगे, मौत को गले लगा लेंगे। या तो इस महल पर झंडा लहरेगा, नहीं तो हम लोग मौत को गले लगा लेंगे। ठीक है, ये सुनकर सम्राट अशोक के जितने भी सैनिक थे वो बोलने लगे मगध की जय, सम्राट अशोक की जय, वो बोला जाता है ना, तो बोलने लगे। ठीक है, तभी जो है अचानक कलिंग का जो महल का फाटक है, दरवाज़ा, वो अचानक खुला और उसी में से कलिंग के जो महाराज थे उनकी पुत्री, यानी कि कलिंग की जो राजकुमारी थी पद्मा, वो सैनिक का भेष लिए हुए, सैनिक जो भी पहनते हैं ना लड़ाई करने के लिए, वो मतलब एक तरह से पुरुष का भेष वो ले ली थी और उसके बाद से हाथ में हथियार लेकर और निकली। और उसके बाद से उसके पीछे पीछे मतलब राजकुमारी पद्मा के जितने पीछे जितने भी उस महल की जितनी भी औरतें थीं वो भी बाहर निकली और वो भी सैनिक के भेष में ही थी, मतलब वो भी एक तरह से पुरुष के भेष में थी और उन सभी के हाथों में हथियार था। ठीक है, और ये जितनी भी औरतें हैं, एक तरह से जितनी भी वीरांगनाएँ थीं, यानी कि कलिंग की जितनी भी औरतें थीं, सब लड़ाई करने के लिए बाहर निकली एक सैनिक के भेष में। और सम्राट अशोक का जहाँ पर सेना था और जहाँ पर सम्राट अशोक खड़े थे उससे कुछ दूरी पर आकर जो है राजकुमारी पद्मा रुक गई और उनके पीछे जितनी भी औरतें की औरतों की सेना थी वो भी रुक गई। और राजकुमारी जो है अपने औरतों की सेना से बोली कि बहनों, तुम वीर भागिनी, तुम वीर कन्या और तुम एक वीर पत्नी हो, मुझे तुमसे और कुछ नहीं कहना। जिस सेना ने तुम्हारे भाई, पति, पुत्र और उसके बाद से पिता की हत्या की वो तुम्हारे सामने खड़ा है। ठीक है, उनसे तुम्हें लोहा लेना है, तुम प्रण करो। कौन बोल रही है? राजकुमारी पद्मा अपने औरतों के सैनिकों से बोल रही हैं, जितनी भी औरतें वो सैनिक बनकर बाहर निकली थी उनसे बोल रही है कि तुम सभी प्रण करो कि जब तक हम लोग जिंदा रहेंगे तब तक कोई भी हमारे इस कलिंग राज्य को और इस हमारे कलिंग महल को कोई हाथ नहीं लगा सकता है। ठीक है, हम कलिंग को पराधीन होने से पहले, यानी कि किसी को लेने से पहले हम अपनी आंखें बंद कर लेंगे, हम मृत्यु को गले लगा लेंगे, लेकिन जब तक हम लोग जिंदा रहेंगे तब तक हम कलिंग राज्य को किसी और को होने नहीं देंगे। ये बातें, सारी बातों को सुनकर, ये सारे नज़ारे को देखकर सम्राट अशोक जो है ना वो चौंक उठा था, वो हैरान था। और देखिए सम्राट अशोक क्या बोला, बोला कि आखिर ये कौन है, लग रहा है कि कलिंग को बचाने के लिए साक्षात देवी उतर आई है।
ये तो जितनी भी सैनिक है वो औरतों की सैनिक है, स्त्रियों की सैनिक है। क्या मुझे कलिंग पर विजय पाने के लिए, यानी कि कलिंग पर अपना झंडा लहराने के लिए, कलिंग को अपने अधीन करने के लिए मुझे स्त्रियों का वध करना पड़ेगा, यानी कि औरतों को मारना पड़ेगा? नहीं, ऐसा मेरा शास्त्र नहीं कहता है कि तुम युद्ध में स्त्रियों का वध करो, ठीक है। और फिर सम्राट अशोक बोला कि मुझे विजय नहीं चाहिए, मुझे कलिंग नहीं चाहिए, मैं स्त्रियों पर हाथ नहीं उठाऊंगा, ठीक है। और जाकर सम्राट अशोक जो है राजकुमारी पद्मा से पूछा कि आखिर कौन है देवी आप? अब जो है राजकुमारी पद्मा बोली कि मैं इस कलिंग राज्य की राजकुमारी हूँ, मैं अशोक के सैनिकों और अशोक से युद्ध करने आई हूँ, लड़ाई करने आई हूँ। कहाँ है अशोक? मेरे पिता का हत्यारा कहाँ है? तो वो तो सम्राट अशोक खुद ही था। बोला कि मैं ही हूँ सम्राट अशोक, मैं ही हूँ तुम्हारा दोषी, लेकिन तुम एक स्त्री हो और तुम्हारी जितनी भी सेना है, सैनिक है, वो स्त्री है और मैं स्त्रियों पर हाथ बिल्कुल भी नहीं उठाऊंगा, ठीक है। अब ये बात सुनकर राजकुमारी पद्मा है वो बोली क्यों, मुझे तुमसे युद्ध करनी है और तुम मुझ हम लोगों पर हाथ क्यों नहीं उठाओगे, हम लोगों से युद्ध क्यों नहीं करोगे, ठीक है। तो सम्राट अशोक बोला कि ऐसा हमारा शास्त्र नहीं कहता कि स्त्रियों पर हाथ उठाई जाए। तो ये बात सुनकर राजकुमारी पद्मा है वो बोली कि और तुम्हारा शास्त्र ये कहता है कि निरपराधियों की हत्या कर दो, तुम्हारा शास्त्र ये आज्ञा देता है कि विजय की लालच में आकर, यानी कि जीत की लालच में आकर लाखों माताओं की गोद सूनी कर दो, तुम्हारा शास्त्र ये आज्ञा देता है कि लाखों स्त्रियों की मांग के सिंदूर को पोंछ दो। अगर तुम्हारा ऐसा शास्त्र आज्ञा देता है तो फूक डालो, जला डालो इस तरह के शास्त्र को जो तुम्हें ये सिखाता है। मैं यहाँ पर शास्त्र सीखने नहीं आई हूँ, शस्त्रों से युद्ध करने आई हूँ, यानी कि हथियारों से तुमसे लड़ाई करने आई हूँ। तुम एक हत्यारे हो और मुझे तुमसे युद्ध करनी है और तुम्हें मुझसे युद्ध करना ही होगा। अब ये बात सुनकर जो है ना सम्राट अशोक का सर नीचे झुक गया, ठीक है, वो सर झुका लिए। ये देखकर राजकुमारी जो पद्मा है वो बोली कि सर क्यों झुका लिए महाराज, उठिए और हमसे युद्ध कीजिए। ये बात सुनकर सम्राट अशोक जो है वो बोले कि बस बहुत हुआ राजकुमारी, अब मैं युद्ध नहीं करूंगा, अब क्या मैं आज से कभी भी युद्ध करूंगा ही नहीं। और जो सम्राट अशोक है वो अपना तलवार फेंक दिए और अपने सैनिकों से भी बोले कि तुम भी अपना तलवार फेंक दो, आज से ये जो अशोक है वो तुम लोगों को कभी भी किसी दूसरे इंसान पर आक्रमण करने या फिर लड़ाई करने का आज्ञा नहीं देगा, तुम्हें हुक्म नहीं देगा कि जाकर दूसरे पर आक्रमण करो, फेंक दो अपनी तलवारें। अब ये देखकर यार ये बातें सुनकर राजकुमारी पद्मा जो है वो बोली कि मैं इस तरह के भुलावे में नहीं आ सकती महाराज, उठिए और मुझसे युद्ध कीजिए, मुझे अपने पिता का बदला लेना है। अब जो है सम्राट अशोक राजकुमारी पद्मा के सामने जाकर झुक गए और बोले कि तो लीजिए बदला, मैं आपका अपराधी हूँ। जिस अशोक ने लाखों लोगों का सिर काटा, जिस अशोक का सिर जो है किसी के सामने नहीं झुका, वो आज आपके सामने झुका हुआ है, ले लीजिए अपना बदला।
ठीक है, लेकिन मैं हथियार नहीं उठाऊंगा, मेरी प्रतिज्ञा अटल है कि मैं स्त्रियों पर हाथ बिल्कुल भी नहीं उठाऊंगा। राजकुमारी पद्मा जो है वो बोली, तो जाइए महाराज, स्त्रियां भी किसी भी निहत्थों पर वार नहीं करती, जाइए आप अपनी प्रतिज्ञा की रक्षा के लिए जीवित रहिए। और इस तरह जो है राजकुमारी पद्मा सम्राट अशोक का वध नहीं की, उसको मारी नहीं, मतलब जीवित छोड़ दी, ठीक है। और राजकुमारी पद्मा जो है अपनी स्त्रियों के सैनिक को जो लेकर आई थी महल के बाहर, फिर से वो वापस महल के अंदर लेकर चली गई, ठीक है। और उसके बाद जो है सम्राट अशोक लड़ाई, अपनी ज़िंदगी में युद्ध करना और हथियार उठाना तो छोड़ ही दिए। उसके बाद से सम्राट अशोक जो है वो बौद्ध धर्म अपना लिए और ये प्रतिज्ञा ले लिए कि जब तक मैं जीवित रहूँगा, जब तक मैं जिंदा रहूँगा, तब तक मैं अपनी प्रजा की भलाई सोचूंगा और जितने भी प्राणी हैं उनको सुख और शांति देने का प्रयत्न यानी कि प्रयास करूँगा, ठीक है। और इस तरह लास्ट में सम्राट अशोक जो है वो अपने शस्त्र यानी कि हथियार हथियार को त्याग दिए। तो यहीं पर जो है आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से सबसे ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। सब्सक्राइब जब करेंगे ना तो आप लोग को एक बेल आइकन यानी कि घंटी दिखाई देगी, तो घंटी को दबाना आप लोग मत भूलिएगा। जब आप लोग घंटी को दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।